दोस्तों, टाइम था अठारह का, जब एडवर्ड नाम का एक लुहार अमेरिका के वेस्ट वर्जीनिया के एक गांव में अपना काम जल्दी जल्दी पूरा करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि वो जल्द से जल्द अपने घर पर वापस जाना चाहता था। आज के टाइम में उसकी पत्नी प्रेग्नेंट है और उससे ज़्यादा काम नहीं बन पाता, वैसे भी वो बीमार रहती है, तो वो रात होने से पहले वापस अपने घर पर जाना चाहता था। लेकिन तभी उसके पास एक हॉर्सशू की जोड़ी बनाने का अर्जेंट ऑर्डर आ जाता है, जिसके बाद उसे वो बनानी भी पड़ती है। लेकिन वो अभी भी अपनी पत्नी को लेकर काफी ज्यादा चिंता में था और खैर अब उसके पास काम आ चुका है तो पहले उसे यही कंप्लीट करना होगा, जिसके तौर पर उसने अपना काम करना शुरू किया और उसने अपने साथ एक काम करने वाले छोटे लड़के को अपने घर पर भेज दिया कि जाओ वहां पर तुम्हारी आंटी अकेली होंगी और अब रात का टाइम होने लगा है, अगर उन्हें किसी चीज की जरूरत हो तो तुम उनकी मदद कर देना और कुछ ही देर बाद मैं ये काम कंप्लीट करके बस आ ही रहा हूँ। एडवर्ड का हेल्पर उसके घर पर चला जाता है और एडवर्ड उन हॉर्स शूज को बनाने में लग जाता है। वो अपना काम कर रहा था, लेकिन मेंटली तौर पर अभी भी उसके दिमाग में यही बात चल रही थी कि पता नहीं उसकी वाइफ घर पर सही सलामत होगी या नहीं और वो आज जाने में काफी ज्यादा लेट हो चुका है। ये सभी बातें उसके दिमाग में इसलिए भी आ रही थी क्योंकि एक तरफ तो उसकी वाइफ प्रेग्नेंट थी और दूसरा वो पिछले काफी दिनों से बीमार चल रही थी। इन दोनों की शादी यहाँ पर कुछ ही दिनों पहले हुई थी, जब एडवर्ड इस गांव में नया नया आया था और उसने अपनी दुकान खोली थी, तो उसकी मुलाकात जोनासू नाम की एक लड़की से होती है। ये दोनों अक्सर आपस में एक दूसरे से काफी बार मिला करते थे क्योंकि जोनासू के घर के पास ही एडवर्ड की दुकान थी। जोनासू की मां मैरी जैन को भी इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि उनकी बेटी एडवर्ड नाम के इस लुहार से ही शादी कर लेगी, क्योंकि एडवर्ड 35 से 40 साल का हो चुका था और उसकी बेटी जोनासू अभी सिर्फ 23 साल की थी। तो मैरी जैन के दिमाग में ये बात तो बिल्कुल भी नहीं आई कि उसकी बेटी इस तरह किसी अधेड़ उम्र के आदमी को पसंद कर लेगी और उसके बाद अपने घर वालों को उससे शादी करने के लिए कहेगी। मैरी जैन को एडवर्ड बिल्कुल भी पसंद नहीं था, क्योंकि एक तरफ तो वो उसकी बेटी से काफी ज्यादा उम्र में बड़ा था और दूसरी तरफ उसके पास बिजनेस भी इतना अच्छा नहीं था। लेकिन जोनासू ने एडवर्ड को पसंद कर लिया था और वो एक काफी ज्यादा जिद्दी किस्म की लड़की भी थी जो कि अपने घर वालों की बात को नहीं मानती है और आखिरकार एडवर्ड से उसने शादी कर ली। शादी के बाद बड़े ही हंसी खुशी से ये लविंग बर्ड्स रहने लगते हैं। लेकिन अब एडवर्ड के घर पर एक लड़की और आ चुकी थी, उसके परिवार का एक और सदस्य बढ़ चुका था, तो उसे उस घर में रहने में काफी ज्यादा दिक्कत आ रही थी जिसमें अब वो रहा करता था। तो उसने ये बात डिसाइड की कि हम लोग एक दूसरा घर लेंगे जिसमें हम लोग बड़े ही आराम से रह पाएंगे। और इसी तरह की बातें करते करते एडवर्ड अब एक नए घर में शिफ्ट हो भी चुका था। अब वो हर रोज अपनी दुकान पर आता, काम करके वापस अपने घर पर जाता और उसके बाद जोनासू और एडवर्ड अपनी लाइफ को बड़े ही मजे से बिता रहे थे। अब ऐसा टाइम आ चुका था कि जोनासू प्रेग्नेंट हो चुकी थी और उनके परिवार में एक और नया सदस्य आने वाला था। लेकिन अब जोनासू बीमार भी रहा करती थी, तो इसी बात को लेकर आज के टाइम में एडवर्ड परेशान हो रहा था कि आज वो घर पर टाइम से नहीं पहुंच पाया और पता नहीं उसकी बीमार बीबी की कैसी हालत होगी। तो उसने अपने पास रखे हुए एक 11 साल के वर्कर को आज अपने घर पर भेज दिया है कि मैं आने में थोड़ा लेट हो जाऊंगा और तब तक तुम जाकर जोनासू की थोड़ी मदद करवा दो। और यही सब बातें सोचते सोचते एडवर्ड अब हॉर्स शू बनाने लगता है। दूसरी तरफ उसका वो हेल्पर एडवर्ड के घर पर जा पहुंचता है और दरवाजे पर जाकर उसने नॉक किया कि मैं यहाँ पर आ चुका हूँ और मुझे एडवर्ड ने भेजा है। वो लगातार दरवाजा खटखटाता जा रहा था, लेकिन अंदर से दरवाजा किसी ने नहीं खोला। वो लगभग पाँच दस मिनट तक इसी तरह दरवाजा खटखटाने के बाद आखिरकार यही सोचता है कि हो सकता है जोनासू बाथरूम में होंगी और वो दरवाजा नहीं खोल पाई। और इसी बात को सोचते सोचते उसने उस दरवाजे को थोड़ा धकेल दिया और धकेलते ही उसे पता चलता है कि ये दरवाजा तो खुला है। जैसे ही वो उस घर के अंदर एंटर होता है और उसने जोनासू को बुलाने के लिए आवाजें लगाई तो अंदर से किसी भी तरह का कोई रिप्लाई नहीं आया और यूं ही आवाजें लगाते लगाते वो आगे बढ़ने लगता है। एडवर्ड ने अपना घर कुछ इस तरह से बना रखा था कि जैसे ही कोई एंटर होता है घर के अंदर तो उसके बिल्कुल सामने ही कुछ एक दूर चलते ही उसने घर की सीढ़ियां बना रखी थी, जो कि सीधा का सीधा घर की छत पर लेकर जाया करती थी। एडवर्ड का हेल्पर घर के अंदर घुसता है और जैसे ही वो इधर उधर थोड़ी छानबीन करता है कि आखिरकार जोनासू कहाँ पर गई होंगी, और यूं ही ढूंढते ढूंढते जब वो सीढ़ियों पर पहुंचता है तो उसे पता चलता है कि जोनासू सीढ़ियों में लेटी हुई हैं, उसकी आंखें खुली हुई हैं और वो किसी भी तरह की कोई हलचल नहीं कर रही। एडवर्ड का वर्कर ये सारी की सारी चीजें देखते ही समझ गया कि यहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ है। वो तुरंत घर से बाहर आता है और भागा भागा मैरी जेन के पास जाता है, क्योंकि एडवर्ड के घर से मैरी जेन का घर काफी ज्यादा पास में था। एडवर्ड की दुकान दूर थी तो उस वर्कर ने ये बात सोची कि ये इमरजेंसी का टाइम है और मुझे जल्द से जल्द किसी बंदे को मेरे पास बुला लेना चाहिए, जिसके तौर पर वो मैरी जेन के पास जा पहुंच। और उसके बाद वहां पर जाकर उसने अपनी पूरी की पूरी कहानी बताई कि वो किस तरह से यहाँ पर आया था, लेकिन उसने घर के अंदर का हाल तो कुछ इस तरह का पाया। मैरी जेन काफी ज्यादा घबरा गई और वो भागती भागती एडवर्ड के घर पर जाती है। दूसरी तरफ वो वर्कर एडवर्ड के पास उसकी दुकान पर भी जा पहुंचता है और उसने वो सारे का सारा मंजर एडवर्ड को बताया कि उसके घर पर कैसा माहौल बन चुका है। तो एडवर्ड भी भागा भागा आता है और अपने घर पर पहुंचते ही अपनी वाइफ को संभालता है। है तो उसने पाया कि जोनासू पूरे तरीके से बेहोश हो चुकी है, तो उसने उठाकर उसे बेड पर लेटा दिया। अभी तक सारे लोग यही बात सोच रहे थे कि हो सकता है ये काफी ज्यादा बीमार थी और इसकी तबीयत भी ठीक नहीं रहा करती थी, तो इन्हीं कारणों के चलते ये बेहोश हो गई होगी। उसका वो वर्कर एक डॉक्टर के पास भी जाता है और जब वो डॉक्टर एडवर्ड के घर पर पहुंचता है तो उसने पहली नजर में यही देखा कि एडवर्ड अपनी वाइफ को बिस्तर पर लिटाए हुए है और लगातार उसके हाथ पैर रगड़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसकी पत्नी किसी भी तरह की कोई हलचल नहीं कर रही। अपनी वाइफ के सिर को उसने अपनी गोद में रख लिया और वो लगातार अभी भी कभी तो उसके हाथों को रगड़ रहा था, कभी उसके शरीर के और हिस्सों को रगड़ रहा था। और वो डॉक्टर से ये बात कहता है कि डॉक्टर साहब प्लीज मेरी वाइफ को चेक कीजिए, पता नहीं इसे क्या हुआ, सुबह तो मैं इसको बिल्कुल ठीक छोड़ कर गया था, लेकिन मैं वापस आया तो इसकी कुछ ऐसी हालत हो चुकी है, इसका जल्द से जल्द ट्रीटमेंट कीजिए और इसे ठीक कीजिए। और ये सारी बातें बोलते बोलते वो कभी तो अपनी वाइफ के सिर के बालों को सहलाता है, कभी उसके हाथ पांव को रगड़ता है, कभी कभी कोई काम करता है तो कभी कोई काम। लेकिन जब डॉक्टर ने जोनासू को चेक किया तो उसे पता चलता है कि इसकी नब्ज रुक चुकी है और अब ये मारी जा चुकी है। डॉक्टर इस बारे में और ज्यादा छानबीन कर पाता उससे पहले ही एडवर्ड उसके हाथ पांव को फिर से रगड़ने लगता है, कभी उसके सिर को अपनी गोद में रख लेता है और उसके बाद उसके बालों को सहलाने लगता है। और ये सारे के सारे कारनामे जब हो रहे थे तो डॉक्टर ने भी कुछ ज़्यादा नहीं कहा और उसने ये बात सिंपली उन सभी लोगों को बता दी कि इस महिला ने अपनी जान गंवा दी है और अब जो कुछ आप लोग इसे ठीक करने के लिए कर रहे हैं ये काम नहीं करने वाला। लेकिन एडवर्ड को इस बात पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं होता और उसने डॉक्टर से ये बात कही कि मैं इसको बिल्कुल सुबह ठीक ठाक छोड़कर गया था और मैंने ये बात भी कही थी कि ये ज़्यादा भारी काम ना करे क्योंकि इसकी तबीयत भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और अब हम लोग वापस आए हैं तो अब हमें ये कुछ ऐसी हालत में मिली है और पीछे से ऐसा कुछ हो जाना ये कोई आम बात नहीं है। तो डॉक्टर ने कहा कि ये बीमार भी थी और ऊपर से ये प्रेग्नेंट भी थी, तो इन्हीं सब कारणों के चलते हो सकता है इनकी मौत हो गई हो। एडवर्ड इस हादसे के बाद काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में जाने लगता है और उसने मैरी जोन, जो कि जोनासू की माँ थी, उनसे ये बात कही कि ऐसा नहीं हो सकता। मैरी जैन भी वैसे तो एडवर्ड से काफ़ी ज़्यादा नफरत करती थी और आज के टाइम में भी करती है और मैरी जैन ने भी एडवर्ड से यही बात कही कि तुमने इस लड़की का अच्छे से ख्याल नहीं रखा और पता नहीं किन कारणों के चलते इस लड़की ने अपनी जान गंवा दी। ये एक फैमिली मैटर बनता जा रहा था जिसमें दो पक्ष आपस में लड़ाई करने की स्थिति में आ चुके थे। तो डॉक्टर ने ये बात कंफर्म कर दी कि इसकी मौत हो चुकी है और अब मैं कुछ नहीं कर सकता और ये बात बोलकर डॉक्टर वहां से चला जाता है। मैरी जेन और एडवर्ड को तो उस टाइम सुध-बुध नहीं थी, लेकिन वहां पर मौजूद और आसपास के गांव वालों को इस बारे में बिल्कुल डिटेल से पता था कि जोनासू ने अपनी जान गंवा दी है। तो उन लोगों ने उनके रीति रिवाजों के अनुसार उसे दफनाने की सोची और वो लोग पूरी तैयारी करके आखिरकार उसे दफना भी आते हैं। एडवर्ड वापस आकर कुछ दिनों तक अपने घर पर रहता है, किसी से बोलचाल नहीं करता और उसके बाद धीरे धीरे कर वो अपने काम पर जाने लगता है। लेकिन दूसरी तरफ जोनासू की माँ मैरी जैन के साथ जब से ये हादसा हुआ था तो उन्होंने उसी टाइम से लगभग सभी लोगों से बोलचाल बंद कर दी थी। वो अपने आप को पूरा दिन एक कमरे में बंद रखती और अपने खाने पीने पर भी इतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया करती थी। उसके पड़ोस वाले अक्सर उसे खाना बनाकर दे जाया करते थे क्योंकि उन्हें पता था कि ये काफी ज्यादा एक गहरे हादसे से गुजरी हैं और अब इनका दिमाग अच्छे से अभी सेट नहीं हुआ है, तो हम लोगों को इनकी मदद करनी चाहिए। लेकिन मैरी जैन फिर भी उन लोगों से ना तो कुछ बोलती है और ना ही उनसे कुछ खाने पीने की चीजें लेती हैं। एक महीना यूं ही गुजरता है और जैसे ही एक महीना बीतता है इन बातों को, तो मैरी जैन एक दिन अपने घर से बाहर निकलती है सुबह सुबह और वो सीधा का सीधा वहां पर मौजूद पुलिस स्टेशन जा पहुंचती है और वहां पर जाकर मैरी जैन ने वहाँ पर मौजूद पुलिस ऑफिसर को ये बात बताई कि उसकी बेटी के साथ क्या कुछ बीता है, उसे सब कुछ पता चल गया और उसे ये बात भी पता चल गई कि उसकी वो मौत हुई थी वो नेचुरल नहीं थी, जबकि उसकी किसी ने जान ली थी। वो पुलिस वाला भी मैरी जैन को बड़े ही अच्छे से जानता था, क्योंकि ये पूरा का पूरा गांव एक दूसरे से मिलजुल कर रहा करता था और ये लोग आपस में एक दूसरे को बड़े ही अच्छे से जानते थे। तो उस पुलिस ऑफिसर ने मैरी जैन से पूछा कि हाँ तो बताइए आप कहना क्या चाहती हैं और आखिरकार जोनासू के साथ क्या हुआ था। मैरी जैन ने कुछ ऐसी चीजें उस पुलिस वाले को बताई जिसके बाद उस पुलिस वाले की आंखें फटी की फटी रह गई और उसने कहा कि ये अगर ये बात सच हुई तो सच में ही ये किसी करिश्मे से कम नहीं होगी। और ये बात बोलकर वो सीधा का सीधा उस डॉक्टर के पास जा पहुंचता है जिसने आखिरी टाइम में जोनासू को मृत घोषित किया था। वो उस डॉक्टर से मिलता है और जैसे ही वो दोनों बात करते हैं तो उस डॉक्टर ने उस ऑफिसर से बताया कि मैं वहां पर गया था और मैंने ही ये बात कंफर्म की थी कि जोनासू ने अपनी जान गंवा दी है, लेकिन मैंने इससे ज़्यादा कोई भी वहां पर इन्वेस्टिगेशन नहीं की। तो वो पुलिस ऑफिसर और डॉक्टर दोनों के दोनों मिलकर उन सभी गांव वालों के पास जाते हैं और वहां पर जाकर ये बात कहते हैं कि हम लोग उस केस के बारे में थोड़ी इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं। तो कुछ गांव वाले उनके साथ जाते हैं उसी जगह पर जहां पर कि जोनासू को दफना दिया गया था और उसकी बॉडी को वहां से वापस निकाला जाता है। उसकी बॉडी में ऐसे ज़्यादा चेंजेस नहीं आए थे क्योंकि जोनासू को उस टाइम दफना दिया गया था और मिट्टी के नीचे का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा ठंडा था, तो उसकी बॉडी में ज़्यादा बदलाव तो नहीं आए थे। और ये बात भी जस्ट एक महीने पहले की ही थी जब उसे यहाँ पर दफनाया गया। तो जोनासू की बॉडी को उस कब्रिस्तान से वापस निकाल लिया जाता है और वापस लाकर एक एटोप्सी वाली जगह पर उसकी तहकीकात की जाने लगती है। उस टाइम सभी के सभी लोगों को उस कमरे से बाहर निकाल दिया गया था और अंदर सिर्फ और सिर्फ जोनासू की बॉडी के साथ एक तो वो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर रहा और दूसरा वो डॉक्टर। और उन लोगों ने जोनासू की बॉडी को जब चेक किया तो उन्हें वो सारी की सारी चीजें मिलती हैं जो कि आखिरी टाइम में उस पुलिस ऑफिसर को मैरी जैन ने बताई थी। और वो ये चीज देखते ही काफी ज्यादा घबरा जाते हैं कि आखिरकार ये सच कैसे हो सकता है। लेकिन मैरी जैन ने जाकर उस ऑफिसर को ऐसा क्या बताया था और उन लोगों ने अब जो तहकीकात की है उस बॉडी की पूरे की पूरी छानबीन की है, वो बिल्कुल बात प्रूव भी हो चुकी है। ये सारी की सारी बातें क्या थी? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि मैरी जैन जब से उसकी बेटी जोनासू को वहां पर दफनाया गया था उसके बाद वो वापस अपने घर पर आती है। वो एक खाली कमरे में अपना समय अकेले ही बिताने लगती है। उसके दिमाग में ये बात आती है कि आखिरकार मेरी बेटी के साथ क्या हुआ होगा और इस बारे में मुझे डिटेल से कौन बता सकता है। और एक दो दिन बीतने के बाद उसके दिमाग में ये बात आई कि ये बात बता जरूर सकता है, लेकिन वो कोई और नहीं जबकि उसकी बेटी ही। उसकी बेटी अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उसकी आत्मा वापस आ सकती है। अगर उसके साथ कोई अन्याय हुआ होगा तो वो वापस जरूर आएगी। और इसी बात को ध्यान में रखकर वो हर रोज प्रेयर करने लगती है। वो हर रोज प्रेयर की पोजीशन में बैठ जाती और अपने हाथ जोड़कर अपनी बेटी के साथ संपर्क बनाने की कोशिश करती है। लगभग 10-12 दिन इसी तरह गुजर जाते हैं, लेकिन उसे किसी भी तरह का कोई भी सिग्नल नहीं मिलता कि दूसरी तरफ से उसकी बेटी उसके साथ संपर्क करना चाहती है। लेकिन उसके दिमाग में ये बात भी थी कि जिस तरह से उसकी बेटी की बॉडी आखिरी टाइम में मिली थी तो जरूर उसके साथ कोई ना कोई ऐसी चीज हुई होगी जो कि नॉर्मल नहीं है। तो वो इसी तरह लगातार अगले काफी दिनों तक प्रेयर करती रहती है और एक दिन ऐसा भी आया जब वो प्रेयर कर रही थी जिसके बाद उसके सामने एक सफेद रोशनी प्रकट होती है, लेकिन जैसे ही उसने आंखें खोली तो वो सफेद रोशनी भी गायब हो गई। मैरी जैन को ये बात पता चल जाती है कि वो जो लगातार प्रेयर कर रही है उसकी वो प्रेयर काम कर रही है और हो ना हो अगर वो इसी तरह एक दो दिन और कोशिश करेगी तो वो अपनी बेटी से संपर्क कर पाएगी। और वो अगले दो तीन दिन इसी तरह प्रेयर करती है। इसी तरह वो रोशनी आती है, कभी तेज आती है कभी कम आती है और जैसे ही मैरी जैन अपनी आंखें खोलती है तो वो रोशनी गायब हो जाती है। मैरी जैन अगले कुछ दिनों तक और भी इसी तरह प्रेयर करती है और उसके बाद वो टाइम भी आया जब उसके सामने उसकी बेटी खड़ी थी। उसने आंखें खोली और अपनी बेटी को जब पहली नजर में देखा तो वो काफी ज्यादा घबरा गई, क्योंकि उसने कोई अंदाजा ही नहीं लगाया था कि उसकी बेटी की आज कुछ ऐसी कंडीशन होगी। वो पूरी तरीके से काले कपड़े पहने हुए थी, उसका मुंह दिखाई दे रहा था, उसकी आंखों के नीचे काफी गहरे काले गड्ढे पड़ चुके थे। वो उसे पहली नजर में देखते ही काफी ज्यादा घबरा गई और वो घबराकर वहां से भागने ही वाली थी कि तभी उसे याद आता है कि उसकी बेटी इस दुनिया में अब नहीं है और उसे जो न्याय दिलवा सकता है वो कोई और नहीं सिर्फ वही है। तो उसने घबराते घबराते अपनी बेटी से पूछा कि आखिरकार तुम्हारे साथ आखिरी टाइम में क्या हुआ था। उसकी बेटी अब उसकी तरफ लगातार बढ़ती जा रही थी जिसके कारण वो घबरा रही थी, लेकिन जैसे ही मैरी जैन ने ये सवाल किया तो जोनासू की आत्मा वहीं पर रुक जाती है और उसने एक ऐसी कहानी बताई जिसे सुनकर वहां पर मौजूद सारे के सारे लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई। जोनासू की आत्मा ने अपनी माँ से कहा कि आपने एडवर्ड के बारे में जो कुछ कहा था कि ये मेरे लायक नहीं, वो आपने बिल्कुल सही कहा था, क्योंकि शादी के पहले कुछ एक दिन तो हम लोग बड़े ही प्यार से रहते हैं, लेकिन जब उसने दूसरा घर ले लिया तो वो अपने असली रंग दिखाने लगा था। वो हमेशा मेरे ऊपर गुस्सा करता, मुझे मारता पीटता और इस चीज पर भी ध्यान नहीं दिया करता था कि वो मुझे कौन कौन सी चीजें उठाकर मार रहा है। पहले तो मैंने भी यही बात समझी थी कि ये परिवार का मामला है और इसी तरह छोटी मोटी लड़ाइयाँ घर में होती रहती हैं, लेकिन एक टाइम ऐसा भी आया जब शाम को एडवर्ड घर पर आता है और उसने ये बात कही कि सुबह दुकान पर जाने से पहले वो मीट खाना चाहता है। लेकिन अगली सुबह जोनासू की आंखें खुलने में थोड़ी देर हो गई और जिस तरह की उसने डिश बनाने के लिए कहा था उसमें थोड़ा टाइम लगने वाला था, तो जोनासू ने सिंपल खाना बना दिया। लेकिन इस बात को लेकर एडवर्ड काफी ज्यादा गुस्सा हुआ और जब उसका गुस्सा लगातार बढ़ता जा रहा था तो जोनासू ने एडवर्ड से ये बात कही कि कोई बात नहीं, इतना ज्यादा गुस्सा होने की कोई जरूरत नहीं, वो मीट ही बना देगी। लेकिन तब तक एडवर्ड को काफी ज्यादा गुस्सा आ चुका था और वो जोनासू के पास जाकर उसके गले को पकड़कर बड़े ही बुरे तरीके से दबा देता है।
जोनासू का जब गला घुटने लगता है तो वो अपने आप को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन इसी बीच एडवर्ड ने उसकी गर्दन को पीछे घुमाकर तोड़ दिया और उसी टाइम जोनासू ने अपनी जान गंवा दी। डॉक्टर बाद में जोनासू को चेक करने के लिए आता है, लेकिन एडवर्ड जोनासू को पूरे तरीके से अपने कब्जे में लिए हुए था। कभी तो उसके हाथ रगड़ रहा था, कभी उसकी गर्दन को लेकर उसके बालों में हाथ फेर रहा था और इसी तरह डॉक्टर ने उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और उसने ये डिक्लेयर करके कि इसकी तो मौत हो चुकी है और वैसे भी ये पिछले काफ़ी दिनों से बीमार चल रही थी, यही कारण बताकर डॉक्टर वहां से चला गया। ये सारी की सारी बातें जोनासू की आत्मा अपनी माँ मैरी जैन से बताती है और ये भी कहती है साथ में ही कि अगर आप लोग आज के समय में भी जाकर वापस उसकी बॉडी को खोद कर देखते हैं तो उसकी गर्दन पर निशान होगा और उसकी गर्दन टूट चुकी होगी। यही बात मैरी जैन ने जाकर उस इंस्पेक्टर को बताई थी और उस इंस्पेक्टर ने जाकर उस डॉक्टर को, जिसके बाद वो लोग जोनासू के शरीर को वापस ले आते हैं और जब उन लोगों ने यहाँ पर लाकर उसे तहकीकात की तो सारी की सारी चीजें बिल्कुल वैसी की वैसी थी जैसी कि मैरी जैन को जोनासू की आत्मा ने बताई थी। ये सारी बातें सुनते ही पुलिस जा पहुंचती है एडवर्ड के पास और उसे गिरफ्तार कर लेती है। पहले तो एडवर्ड भी पूछता है कि जनाब आखिरकार आप लोग मुझे गिरफ्तार क्यों कर रहे हैं और मेरा क्या कसूर है? तो पुलिस वालों ने कहा कि हम लोग तुम्हारी वाइफ के कत्ल में तुम्हें गिरफ्तार कर रहे हैं और हमें इस बात के पूरे पुख्ता सबूत मिल चुके हैं, अब तुम ही इस बात को प्यार से बता दो, नहीं तो हमें अपने तरीके से तुमसे पूछना होगा। और पुलिस वाले जब एडवर्ड के ऊपर थोड़ा दबाव बनाते हैं तो एडवर्ड ने वो सारी की सारी बातें बता दी जो कि जोनासू ने अपनी माँ मैरी जैन को बताई थी। एडवर्ड को इस बात को लेकर गिरफ्तार कर लिया जाता है और उससे और ज्यादा पूछताछ की जाती है और उसके इतिहास को जब निकाला जाता है तो पुलिस वालों को पता चलता है कि ये सारा का सारा ये हादसा जोनासू के साथ पहली बार नहीं हुआ, जबकि एडवर्ड की आज से पहले भी शादी हो चुकी है और इसकी एक वाइफ इसके ऐसे ही टॉर्चर के कारण इसे छोड़कर चली गई और उससे पहले वाली वाइफ ने एक हादसे में अपनी जान गंवा दी। आज तक एडवर्ड ये बात कहता आया था कि वो दोनों घर में सिर्फ साफ सफाई कर रहे थे और इसी बीच उनके घर के छत पर मौजूद एक टेल उसकी वाइफ के सिर पर आकर गिर जाती है और वहीं पर उसकी वाइफ ने अपनी जान गंवा दी थी। लेकिन असल सच्चाई जिस तरह की इस केस में देखकर लगती है उससे सिर्फ यही अंदाजा होता है कि शायद एडवर्ड ने उसे भी इसी तरह मार दिया होगा। एडवर्ड का केस कोर्ट में पहुंचता है और वहां पर जब जज ने उसके इन सारे कारनामों की पूरी गाथा सुनी तो उन्होंने उसे उम्र कैद की सजा दे दी। आज के टाइम में भी जोनासू की वो कब्र वहीं पर मौजूद है और उसके ऊपर एक स्पेशल तरह का बोर्ड लगा दिया गया था जिसमें ये बात पूरी तरह से डिफाइन करके बताई गई है कि किस तरह से एक भूत ने अपने कातिल को सजा दिलवाई थी। वैसे दोस्तों आप लोगों का इस केस के बारे में क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट राहुल को and write a beautiful comment to get shout out in next video. बहुत जल्द मिलते हैं एक और नए केस के साथ।